देखिए, यूपी निकाय चुनाव में मिली हार के बाद आग बबूला हुई बसपा सुप्रीमो मायावती ने ईवीएम से चुनाव बंद कराने की उठा दी है बड़ी मांग। जी हां मित्रों, आपको पता ही होगा कि जिस तरीके से यूपी निकाय चुनाव की सत्रह की सत्रह मेयर सीटों पर बीजेपी ने अपना परचम लहरा दिया, इसके बाद तमाम पार्टियां बौखलाई हुई हैं, चाहे अखिलेश यादव हों या बसपा सुप्रीमो मायावती। आपको बता दें कि अभी अभी बीएसपी सुप्रीमो मायावती की तरफ से बड़ा बयान देखने को मिल रहा है, जिसमें उन्होंने कहा है कि बीजेपी ने षड्यंत्र रच के इस चुनाव में जीत हासिल की है, सरकारी मशीनरियों का दुरुपयोग किया है, ईवीएम से चुनाव नहीं कराए जाने चाहिए, ईवीएम से वोटों की चोरी होती है। इसके अलावा अगर यह चुनाव फ्री एंड फेयर होता तो नतीजों की तस्वीर कुछ और ही होती। ये आपको बता दें कि बसपा सुप्रीमो मायावती ने बोली है कि ये निष्पक्ष चुनाव नहीं है और उन्होंने कहा है कि बैलेट पेपर से चुनाव होने पर बसपा मेयर चुनाव भी जरूर जीतती। ये आपको बता दें कि उन्होंने बड़ी बात बोली है। उन्होंने कहा है कि सत्ताधारी पार्टी धांधली कर चुकी है और चाहे बीजेपी हो या समाजवादी पार्टी जब सत्ता में आती हैं तो ये धांधली ही करती हैं। इसके अलावा समाजवादी पार्टी भी काफ़ी ज़्यादा हार से बौखलाई हुई है और उनकी गोरखपुर से जो मेयर प्रत्याशी थी काजल निषाद, वो भी आपको बता दें कि आत्मदाह करने की बात बोल रही हैं। वो कह रही हैं कि निष्पक्षता के लिए फिर से वोटों की गिनती कराई जाए, वोट काउंटिंग फिर से होनी चाहिए, ये बात उन्होंने बोली है। आपकी क्या राय है, कमेंट करें। धन्यवाद।